Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलके शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग और क्रिप्टो की ताज़ा खबर में आपका फिर से स्वागत है। और bitcoin से रिलेटेड जो न्यूज़ है वो आज की बहुत एक्साइटिंग है। मैं थोड़ी सी न्यूज़ कवर करूंगा, लेकिन आज हम बात थोड़ी ज़्यादा करेंगे। वीडियो के एंड में बात करते हैं, पहले खबरों को देख लेते हैं, क्योंकि उसके बाद बात करने का ज़्यादा मजा आएगा कि आखिर हो क्या रहा है। ठीक है, तो मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। सबसे पहले अगर आप इस चीज़ को देखो यार, मतलब ये जो ट्वीट है ये ये बता रहा है कि जो bitcoin का जो ईटीएफ है और जो गोल्ड के ईटीएफ के बीच में आपको कंपैरिजन दिखा रहा है। आप ये देख रहे हो कि गोल्ड का जो ईटीएफ है टोटल मिला के वो 93 बिलियन यूएस डॉलर के, मतलब गोल्ड का ईटीएफ 2004 में आया था और तब से लेके अभी तक 93 बिलियन यूएस डॉलर का हो पाया बस। आप इसको इससे अंदाजा लगाएंगे 2004, 20 सालों में 93 बिलियन यूएस डॉलर। और bitcoin का ईटीएफ आए हुए दिन ही कितने हुए हैं, महीना भी नहीं हुआ है और 37 बिलियन यूएस डॉलर bitcoin के ईटीएफ में आ चुके हैं। अगर आप मार्केट शेयर की बात करें इन दोनों कमोडिटीज को, अगर गोल्ड को और आप डिजिटल गोल्ड, जिसको bitcoin को डिजिटल गोल्ड भी कहा जाता है, अगर आप इन दोनों को कंपेयर करें तो गोल्ड का जो मार्केट शेयर है वो 71%, जो कि उसने 20 सालों में एक्वायर किया, और आप bitcoin का ईटीएफ का जो मार्केट शेयर है वो है 28.5%, जो कि उसने 30 दिनों के अंदर एक्वायर किया। तो यहां से आप अंदाजा लगाएं कि bitcoin etf के अंदर कितनी तेजी से जो इंस्टीट्यूशंस का, लोगों का, रिटेल का पैसा अट्रैक्ट हो रहा है। और ये तब हो रहा है कि जब अभी शुरू भी नहीं हुआ है, क्योंकि अभी जो एडवाइजर्स हैं वो अभी और जो एक्चुअल में अभी लोग bitcoin को सीखेंगे तभी तो ईटीएफ में डालेंगे ना। तो अभी एडवाइजर्स की ट्रेनिंग हो रही है, फिर आपको ना असली रूप जो है वो अगले 4-5 महीने 6 महीने में देखने को मिलेगा bitcoin का ईटीएफ का। तो ये तो अभी शुरुआती दौर में अगर आप देखो तो इतना इंटरेस्ट दिख रहा है। इसको इस तरीके से देखो, मैं इसको अगेन यहाँ पे कंपेयर करने की कोशिश करता हूँ कि जनवरी 29 से क्या आपको एक भी रेड दिखा है? रेड का मतलब है कि आउटफ्लो ज्यादा है इनफ्लो से, ग्रीन का मतलब है कि पैसा ज्यादा आ रहा है, आउटफ्लो का मतलब है कि पैसा गया। तो नेट नेट में अगर आप देखोगे कि इनफ्लो देखिए कितनी तेजी से, ये कैसा ग्राफ है, मतलब ये टू द मून और ये सब ग्राफ आप जब देखते हो तो ये ग्राफ कहीं टू द मून से कम नहीं है। और हर वक्त ये ग्राफ देखिए तेजी से बढ़ रहा है और ये कितनी बड़ी-बड़ी कैंडल्स बन रही हैं, कितनी मेजर बाइंग हो रही है। अगर मैं इस, इस चार्ट में आपको ज्यादा क्लैरिटी नजर आएगी क्योंकि ये वीकली चार्ट है, तो इस वीकली चार्ट के हिसाब से अगर देखो तो वीक 1 में 16,200 bitcoin, वीक 2 में 11,400, वीक ती, तीसरे वीक में नेगेटिव था, लेकिन उसके बाद चौथे वीक में, पांचवें वीक में, छठे वीक में ये कैंडल्स बड़ी होती चली जा रही हैं। हर हफ्ते bitcoin की बाइंग आप देख रहे हो, ठीक है। और bitcoin एक्चुअली में क्या हो क्या रहा है कि इंस्टीट्यूशन स्मार्ट होते हैं। देखिए हम लोग जो होते हैं, जो रिटेल होते हैं ना, हम लोग कमजोर दिल के होते हैं। तो यहाँ आप ये देख सकते हो कि bitcoin बाय तो इंस्टीट्यूशन कर रहा है, तो bitcoin का प्राइस क्यों नहीं बढ़ रहा है? प्राइस इसलिए नहीं बढ़ रहा है कि नेट नेट में लोग bitcoin को बेच रहे हैं, चाहे जिनका कन्विक्शन नहीं है। जैसे कि आप रिटेल में देखो, जिनके पास 0 से 1 बीटीसी वाले लोग हैं, वो bitcoin को पिछले कल भी बेचा, 7 दिन में बेचा, पिछले 30 दिन में नेट नेट कितना बीटीसी बेच रहे हैं। रिच भी बेच रहे हैं, ऊबर रिच भी बेच रहे हैं, सिर्फ इंस्टीट्यूशंस बाय कर रहे हैं। तो इंस्टीट्यूशन स्मार्ट है, वो कह रहे हैं भैया तुम डरो, तुम और ज्यादा डरो, बेचो माल, मैं बैठा हूं खरीदने के लिए। इंस्टीट्यूशंस दबा के खरीद रहे हैं, आप इस गेम को समझ नहीं पा रहे हो। रिटेलर हमेशा ही यही हुआ है रिटेलर के साथ, वो हमेशा डर के जीता है और इंस्टीट्यूशंस जो उसको बाय करे चले जा रहे हैं, बाय करे जा रहे हैं। मैं इसलिए कहता हूं कि bitcoin के लंबी अवधि के लिए ऐसा ना हो कि कहीं bitcoin डेढ़ दो लाख यूएस डॉलर का हो जाए, आप हाथ मलते रह जाओ और आप ये कहते रह जाओगे कि यार यार मेरे पास तो आधा बीटीसी होता था, मैंने तो बेच दिया था यार, ठीक है। इसलिए इस गेम को समझो कि आपको तभी ये कहा जाता है कि 4-5 साल हावनिंग का तो इंतजार कर लो, एक हावनिंग से दूसरी हावनिंग का तो इंतजार कर लो, ये आपको बोला जाता है। और देखिए ये ना एक बड़ा अच्छा चार्ट है, ये जो ब्लू वाला चार्ट है, ब्लू वाली लाइन ये बताती है कि अगर आप पिछले जो 3 साइकिल है हावनिंग की उसके हिसाब से देखें तो bitcoin का प्राइस एक्चुअल में जो मार्केट प्राइस है उसका वो 1 लाख से 3 लाख यूएस डॉलर के बीच में होना चाहिए था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। bitcoin का प्राइस जो है वो यहाँ घूम रहा है, लेकिन अब ये देख रहे हैं कि bitcoin की ईटीएफ की बाइंग के बाद ये थोड़ा सा यहाँ मूवमेंट चेंज हुआ है, इसको यहाँ पे कैच करना है। यहाँ इस ये आइडियली bitcoin 1 लाख से 3 लाख मतलब 2 लाख डॉलर के आसपास होना चाहिए था अगर हम पिछली 3 साइकिल को देखें, जो कि ये नहीं हो पाया, लेकिन अब ये धीरे-धीरे कैच कर रहा है, ठीक है। और ये खबर आ रही है इथोपिया से, जहां पे इथोपिया जो है 250 मिलियन यूएस डॉलर की माइनिंग कैपेसिटी और डेटा फैसिलिटी सेंटर्स बना रहा है। Bhutan, Abu Dhabi, Dubai, you know ये सारी कंट्रीज तो माइनिंग को लेके you know आपने देखा ही है कि कितनी ज्यादा एग्रेसिव है bitcoin की माइनिंग को लेके, और अब इथोपिया भी उतर गया है इसके अंदर। ये बहुत बड़ी खबर है भाई साहब, और वो भी किसने, मतलब ये खबर ये आ रही है कि एक रिचुअल है जिसमें कैपिटल हिल के ऊपर जो है वो फ्लैग जो है वो ऑनर में फहराया जाता है। कभी कभार you know जिन लोगों की कंट्रीब्यूशंस होती हैं, और अभी सतोशी नाकामोतो, ये खबर मीडिया में नहीं आई, ये कब हुई, ये अब जाके खबर आई है जब किसी की नजर पड़ी तो जब 18 दिसंबर 2023 को एक झंडा फहराया गया था सतोशी नाकामोतो के ऑनर में, और वो फहराया भी एलिजाबेथ वॉरेन ने, जो कि bitcoin के बहुत अगेंस्ट रहती हैं, बहुत you know she is completely against it, but उन्होंने जो कहती हैं और जो वो कर रही हैं उसमें बिल्कुल डिफरेंस है, क्योंकि उन्होंने ये झंडा फहराया, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का झंडा फहराया गया कैपिटल हिल के ऊपर और सतोशी नाकामोतो के ऑनर में। मैं तो ये कहता हूँ कि सतोशी नाकामोतो को नोबेल प्राइज मिलेगा ही मिलेगा एक दिन, क्योंकि जो उनका कंट्रीब्यूशन है उसको एक ना एक दिन वो डिजर्व करते हो, नहीं भी करते नोबेल प्राइज नहीं मिलता तो उससे कोई सतोशी नाकामोतो की अहमियत कम नहीं हो जाती, लेकिन सतोशी नाकामोतो का जो कंट्रीब्यूशन है वो जितने भी नो, नोबेल लॉरियट्स को मिला लो उन सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन सतोशी नाकामोतो का और एक दिन उनको मिलना चाहिए और वो डिजर्व भी करते हैं। और यहाँ पे MicroStrategy खबर आ रही है कि MicroStrategy की जो बेट है वो 10 बिलियन यूएस डॉलर की जो उसकी bitcoin की वैल्यू हो चुकी है। अगर आप यहाँ पे ये ट्रेजरी को देखो, ये जो वेबसाइट है जो ट्रैक करती है, 1,90,000 bitcoin हुए हैं सतोशी MicroStrategy के पास, जो कि अप्रोक्सीमेटली 10 बिलियन यूएस डॉलर के हो चुके हैं। खरीदे इसने 6 बिलियन के थे, आज 10 बिलियन के हो गए। टोटल कंपनी की वैल्यू 11 बिलियन की है, जिसमें से bitcoin की वैल्यू जो है 10 बिलियन की है। जानते हैं कितनी बड़ी रकम है, मतलब इसको इतना गालियां पड़ती थी इसको, michael saylor को शुरू शुरू में लोगों ने कितना क्रिटिसाइज किया, सब हंस रहे थे माइक्रो, और आज देखें तो michael saylor के ऊपर सब you know उससे राय मशवरा ले रहे हैं। दुनिया के अंदर जो सत्तावन देश हैं जिनकी जिनकी MicroStrategy से कम जिनकी जीडीपी है, आप देख सकते हो कि मालदीव से लेके कई कंट्रीज हैं, साउथ सूडान, जिनकी michael saylor से कम है जिनकी जीडीपी। तो ये बहुत बड़ी खबर है कि आज की डेट में MicroStrategy जो है वो कई देशों की जीडीपी से बड़ी कंपनी हो चुकी है। तो ये है पावर bitcoin की। और ये काफी सारे ऐसे न्यूज आर्टिकल्स थे जो मुझे लगता है आपको पसंद आए होंगे। तो आपको क्या लगता है? देखिए मैंने एक, एक इसमें चार्ट दिखाया, आप, आप bitcoin के प्राइस से मत bitcoin को आंको। अभी ये 2024 जो है ये इतना बड़ा साल है। एक तो सबसे पहले इसमें ईटीएफ आ गया, दूसरा हावनिंग आना है, तीसरा इसके अंदर जो इवेंट आना है वो पहली जनवरी 2025 से जो दो चीजें होनी है। एक तो अकाउंटिंग के अंदर भी चेंजेस हो गए कि अब जो कंपनीज हैं वो bitcoin को फेयर मार्केट वैल्यू पे वैल्यू कर सकती है अकाउंटिंग के अंदर। पहले क्या होता था, जो ऑल टाइम लो है वो वैल्यू पकड़नी पड़ती थी, अब जो मार्केट की वैल्यू है वो पकड़ सकते हो। तो अब कंपनी डरेंगे नहीं, कंपनी बहुत सारी अब bitcoin के अंदर वैसे भी उतरेंगी। और दूसरा चीज जो है वो बीआईएस ने ही बोला था कि एक परसेंट के आसपास जितने भी सेंट्रल बैंक्स हैं दुनिया में वो अपना जो है पैसा एलोकेट कर सकते हैं bitcoin के प्रति या, या क्रिप्टो एसेट्स के प्रति। ऑब्वियसली सेंट्रल बैंक्स, दुनिया भर के सेंट्रल बैंक्स को ये बोला है कि आप करना चाहो, मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आप करना चाहो तो आप bitcoin के प्रति अपने पैसे को एलोकेट कर सकते हो एज अ रिजर्व। ये 1 जनवरी 2025 से ये भी ऑप्शन मिल सकता है। तो आप देखो कितना कुछ होने वाला है अगले कुछ दिनों में, हावनिंग, ईटीएफ्स और इंस्टीट्यूशन अडॉप्शन, ईटीएफ का और बढ़ना और अकाउंटिंग प्रिंसिपल के अंदर चेंज होना। तो आपको पेशेंस रखनी चाहिए, और अगर पेशेंस नहीं है तो एक्चुअल में गेम आपके लिए नहीं है। पेशेंस रखना बहुत जरूरी है। ट्रेडिंग के अंदर अगर आप हॉप करते रहोगे, इधर से उधर, इधर से करते रहोगे, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि लोग प्रॉफिट कमाते नहीं है, बट ज्यादातर लोग पैसे गंवाते हैं, बनाते नहीं, राइट। और ये आपने अपनी एक्सपीरियंस से भी देखा होगा, कोई मैं रॉकेट साइंस वाली बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। ये आपकी भी परखी हुई चीज है जो मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए, विद this thought, कैसा लगा ये वीडियो प्लीज एक बार शेयर, लाइक, कमेंट कर देना। With this thought, thank you very much.